Hello all of you, welcome to my channel. मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आ चुकी हूँ एक कलेक्टिव रीडिंग जिसका टॉपिक रहने वाला है कि जब वह आपका नाम सुनते हैं तब क्या सोचते हैं। ओके व्यूअर्स, ये रीडिंग जनरल रहेगी, सभी साइंस के लिए है, साथ ही Timeless है। जब भी आप इस वीडियो को देखेंगे ये वीडियो आपसे मैच कर सकता है। ओके व्यूअर्स, और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं then subscribe करें मेरे चैनल को, ओके, क्योंकि मैं रीडिंग्स के दौरान इंट्यूटिव मैसेजेस प्रोवाइड करती हूँ। आइए चलिए देखते हैं कि जब वह आपका नाम सुनते हैं तो क्या सोचते हैं। आप सभी को जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएं। जस्टिस, ओके, ये पहला कार्ड है। Nine of cups, the emperor. I hope आप ये तीन कार्ड्स देख पा रहे हैं। क्लैरिफाई करते हैं जस्टिस को। जस्टिस क्लैरिफाई हुआ है जजमेंट से। यहाँ जजमेंट की, जस्टिस की काफ़ी एनर्जी है। नाइन ऑफ कप्स को क्लैरिफाई करते हैं। Let's clarify nine of cups, seven of cups. Emperor को क्लैरिफाई करते हैं। Okay, magician. Energy of deck है सन का card, very beautiful viewers. Sun का कार्ड तो बहुत ही पॉजिटिव होता है। I hope आप देख सकते होंगे सारे कार्ड्स। तो व्यूअर्स, आपके पर्सन जब भी आपका नाम सुनते हैं वह क्या सोचते हैं? पहली बात तो व्यूअर्स मुझे यहाँ ये लग रही है कि आप उनके लिए विश फुलफिलमेंट हैं, यानी कि आपको पाना उनके लिए बहुत बड़ी बात है, उनकी एक बहुत बड़ी इच्छा है आपको पा लेना अपनी लाइफ में। तो वो आपका नाम सुन के एकदम एक्साइटेड फील करते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि ये जो इंसान है जिसे मैं पाना चाहता हूँ या पाना चाहती हूँ, ओके, क्योंकि वो आपको एक विक्ट्री की तरह देखते हैं, एक ट्रॉफी की तरह देखते हैं। जिस, जो चीज़ अगर पास होगी तो मैं बहुत, you know, मेरी बहुत वैल्यू होगी अगर, अगर ये चीज़ मेरे पास होगी। तो ऐसे ही वो आपको समझते हैं कि जब आप उनके पास होंगे तो आपके पर्सन की भी वैल्यू बढ़ जाएगी, क्योंकि आपकी वैल्यू बहुत ज़्यादा है। इसीलिए जब वो आपका नाम सुनते हैं तो वो यही सोचते हैं कि काश ये पर्सन मेरी लाइफ में आ जाए बस, ओके। यहाँ पर सेवन ऑफ कप्स का कार्ड भी है, जिससे ऐसा लगता है कि आपके पर्सन व्यूअर्स आपके बारे में डे ड्रीमिंग करने लगते हैं जब भी आपका नाम सुनते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि ये पर्सन मेरी लाइफ में हो, काश काश ऐसा हो वैसा हो। तो मैंने ये पहले भी कहा कि आप उनके लिए एक विश फुलफिलमेंट हैं, आपको पा लेना उनके लिए बहुत बड़ी बात है। आपको पा के उन्हें ऐसा लगेगा कि मेरी सारी you know wants पूरी हो गई, मैं सेटिस्फाइड हूँ अपनी लाइफ में, कंप्लीट हूँ और सब मेरी वैल्यू करेंगे क्योंकि मेरे पास ये हैं, एक ऐसा पर्सन है जो किसी के पास नहीं है, सब पाना चाहते हैं उसे, लेकिन वो मेरे पास है। तो आपको लेकर बहुत ही इतरा इतराएंगे वो अगर आप उन्हें मिल जाएंगे तो, ऐसा वो सोचते हैं जब आपका नाम सुनते हैं तो। और डे ड्रीमिंग बहुत करते हैं आपको लेकर। जब भी आपका नाम सुनते हैं उन्हें ऐसा लगता है कि you know आपके साथ समय बिता रहे हैं वो, आपके साथ कहीं घूमने गए हैं, आप उनसे बातें कर रहे हैं, ऐसा बहुत कुछ इमेजिन करने लगते हैं वो। उन्हें लगता है कि उनकी लाइफ में जितना भी उन्होंने स्ट्रगल देखा है, पेन देखा है, वो जब ही ख़त्म होगा जब उन्हें जस्टिस मिलेगा। और वो जस्टिस किसे समझते हैं व्यूअर्स, कि आप उनकी लाइफ में आ जाएं, आप उनकी लाइफ में आ जाएं, ये चीज़ जस्टिस है उनके लिए। और मुझे ऐसा लग रहा है कि यूनिवर्स उन्हें ये चीज़ ग्रांट कर भी रहे हैं। ये जो उनकी विश है जिसको वो जस्टिस समझते हैं, अपने लिए फेयर समझते हैं, ओके, तो यूनिवर्स वो चीज़ उन्हें ग्रांट करेंगे भी। आपको उनकी लाइफ में यूनिवर्स भेजेंगे या आपका यूनियन करवाएंगे, क्योंकि यहाँ पर जजमेंट है, यानी कि डिवाइन अनाउंसमेंट है कि आप लोगों का मिलना तो है ही यहाँ पर। और ये आपके पर्सन की सिचुएशन के लिए जस्टिस है कि आप उनसे मिलें, आप उनके हक में आएँ, आप उनके हिस्से में आएँ, ये आपके पर्सन डिज़र्व करते हैं, ओके। यहाँ जब वो आपका नाम सुनते हैं ना व्यूअर्स, तो उनके मन में मैजिशियन का कार्ड है ये, उनके मन में ये सब शुरू हो जाता है कि आ, आपको you know आपको अपने मन से पॉजिटिव वाइब्रेशंस भेजने लगते हैं, अपने अपनी you know अपनी एनर्जी से आपको अट्रैक्ट करने लगते हैं, आपको मैनिफेस्ट करने लगते हैं। आपसे कुछ कहते नहीं हैं, क्योंकि एम्परर का कार्ड भी यहाँ पर है। आपसे कुछ कहते नहीं हैं, आपके आगे एकदम खड़ूस बन के रहते हैं, चुप रहते हैं, एटीट्यूड में रहते हैं, ज़्यादा कुछ शो नहीं करते फीलिंग्स एंड ऑल। लेकिन मन में उनके मैजिशियन का कार्ड है व्यूअर्स, उनके मन में एक स्पिरिचुअल अट्रैक्शन चल रहा होता है, एक स्पार्क होता है, एक केमिस्ट्री होती है, ओके, जिसके थ्रू वो आपको मैसेजेस भेज रहे होते हैं, टेलीपैथिक मैसेज, वाइब्रेशन से मैसेज भेज रहे होते हैं और आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहे होते हैं, ओके। जब वो आपका नाम सुनते हैं तो उनके मन में यही स्पिरिचुअल you know यही स्पिरिचुअल साइकिल शुरू हो जाती है कि वाह, काश वो मेरे होते, काश मेरी उनसे बात हो अभी, काश हम ऐसे ही कहीं you know अनजाने में टकरा जाएं कहीं बाहर। तो काफ़ी कुछ इमेजिन करने लगते हैं, काफ़ी कुछ you know attract करने लगते हैं, मैनिफेस्ट करने लगते हैं वो जब भी आपका नाम सुनते हैं। लेकिन जब भी आपका नाम सुनते हैं चेहरे पर ये चीज़ दिखने नहीं देते कि वो क्या फील कर रहे हैं। एकदम एम्परर की तरह बैठे रहते हैं, जैसे उन्हें कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा हो, ओके? लेकिन रियल में आप उनके लिए विश फुलफिलमेंट हैं और वो आपके लिए डे ड्रीमिंग कर रहे हैं। और वो ये चाहते हैं कि वो जो प्रेयर्स कर रहे हैं, जो भी लॉ ऑफ़ अट्रैक्शन मैनिफेस्टेशन कर रहे हैं, वो वर्क करे और यूनिवर्स you know उनकी विश फुल विश फुल करें और विश ग्रांट करें, ऐसा वो सोच रहे हैं क्योंकि उनको लगता है कि यही जस्टिस है, मेरे साथ जस्टिस है, यही कि वो आपको पालें, क्योंकि उन्होंने लाइफ में काफ़ी अगर स्ट्रगल देखा है या प्रॉब्लम्स देखी हैं तो अब वो सिर्फ़ आप में खुशी ढूंढते हैं। एनर्जी ऑफ़ डेक जस्टिस जो है सॉरी सन का कार्ड है। ये जो सन का कार्ड है, ये यह भी बताता है व्यूअर्स कि आपके पर्सन आपके साथ कंप्लीट हैप्पीनेस देखते हैं ओके जब भी वो आपका नाम सुनते हैं, उन्हें ओवरऑल सन की एनर्जी लगती है, यानी कि ब्राइट उनके, उनकी लाइफ में जो भी अंधकार था, जो भी प्रॉब्लम्स थी, जो भी स्ट्रगल्स थी, वो सब चले जाएँगे अगर आप उनकी लाइफ में आ जाएँगे, उन्हें ऐसा लगता है। उन्हें ऐसा लगता है कि अगर आप उनके जीवन में आए तो ये सन की तरह आप उनकी लाइफ को you know रोशनी डाल देंगे उनकी लाइफ में, उनकी लाइफ ना जगमग हो जाएगी, जो भी you know darkness है, जो उनकी एनर्जी इतनी लो है, वो सब वाइब्रेंट हो जाएगी, वो एकदम खुशी से झूम उठेंगे। तो उन्हें ऐसा ही लगता है, उन्हें ऐसा लगता है कि जब आप उनकी लाइफ में आएँगे you know आप आप बहुत लकी रहेंगे उनके लिए। आ, आप जब से उनकी लाइफ में आए होंगे, आपके पर्सन ने ये चीज़ देखी भी होगी कि उनके सारे you know काम बन जाते हैं, सारे रुके हुए काम बन जाते हैं। तो उन्हें लगेगा कि, उन्हें लगता है कि आप उनके लिए इतने लकी हैं, इतने लकी हैं कि जब आप उनकी लाइफ में हमेशा के लिए आ जाएँगे तो you know उनके लिए ऐसा एक्सपीरियंस होगा जैसे बहुत बड़ी इच्छा का पूरा होना, ओके। और व्यूअर्स, मुझे यहाँ ऐसा लग भी रहा है कि आप लोगों की खुशी, आप लोगों का you know आगे का लाइफ इनके साथ है, यहाँ फ्यूचर है आपका इनके साथ, क्योंकि ये मैनिफेस्ट कर रहे हैं और यूनिवर्स भी इनकी इच्छा पूरी करेंगे, क्योंकि ये डे ड्रीमिंग भी कर रहे हैं आपके बारे में। और अभी अब यहाँ पर मुझे दिख रहा है कि यूनिवर्स इनकी विश को फुलफिल करने वाले हैं, तो आपका तो इनकी लाइफ में व्यूअर्स आना होगा ही, आप इनकी लाइफ में आएँगे ही आगे, ये जर्नी आगे बढ़ेगी ज़रूर, ओके। चलिए मैं कुछ और कार्ड्स देखती हूँ व्यूअर्स इनकी तरफ से, क्लैरिफाई करती हूँ इस रीडिंग को। हम्म express your love, okay, worth waiting for. तो व्यूअर्स यहाँ तीन कार्ड आए हैं। एक तो है pay attention to the red flag, red flags. तो व्यूअर्स पहले तो मैं आपसे ये कहना चाहूँगी कि आपके पर्सन आपको जैसा बिहेवियर शो कर रहे हैं कि उन्हें कोई इंटरेस्ट नहीं है या उन्हें कोई मतलब नहीं है, तो आपका उस चीज़ पर ध्यान जा रहा होगा, आपको लग रहा होगा कि ये पर्सन को कोई मतलब ही नहीं है मुझसे, ओके। यहाँ ऐसा हो सकता भी है कि यहाँ पे कई साइंस हैं जो आपके पर्सन को रोक लेते हैं, ये भी होता है। आपके पर्सन कई बार कुछ कहना चाहते होंगे लेकिन कई चीज़ें ऐसी लगती होंगी उन्हें कि अभी समय नहीं है सही, अभी नहीं कहना चाहिए, तो ऐसे वो अपने आप को रोक भी रहे हैं।
दूसरा यहाँ पर एक्सप्रेस योर लव का कार्ड है व्यूवर्स। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन के अपना लव एक्सप्रेस करना चाहते हैं आपको, ओके। वो कहना चाहते हैं कि ये जो मेरी फीलिंग्स हैं ये रियल हैं, जो मैं फील कर रहा हूँ या कर रही हूँ ये रियलिटी है। तो यहाँ पर वो अपना प्यार आपसे एक्सप्रेस करना चाहते हैं। अगला जो कार्ड है वो है वर्थ वेटिंग फॉर, यानी आपके पर्सन जितना भी वेट कर रही हैं व्यूअर्स, ये आपने भी जितना भी वेट किया है ये सब व्यर्थ नहीं जाएगा। ये सब आपको you know जितना आप वेट कर रहे हैं उतना ही आपको अच्छा रिवॉर्ड मिलेगा, उतना ही अच्छा, उतना ही स्ट्रॉन्ग कमिटमेंट मिलेगा और उतना ही हैपनिंग हैपनिंग आपका रिलेशनशिप जाएगा। तो यहाँ पर जो आप वेट कर रहे हैं उससे आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। जितना आपने पेशेंस रखा हुआ है उससे आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। ओके व्यूअर्स, तो कैसी लगी आपको ये रीडिंग कि आपके पर्सन जब आपका नाम सुनते हैं तो क्या सोचते हैं? आइए आपके पर्सन की तरफ से मैं कुछ मैसेजेस लेती हूँ। ओके व्यूअर्स, मैंने रैंडमली कुछ मैसेजेस लिए हैं, जिसमें से पहला मैसेज ये है, मैं दिल की बात बता तो दूँ पर अब देर हो गई है। मतलब वो आपसे कहना चाह रहे हैं कि मैं आपसे अपने दिल की बात एक्सप्रेस करना चाहता हूँ। यहाँ पर एक्सप्रेस योर लव का कार्ड भी आया है, ये रीडिंग क्लैरिफाई हो गई है रिटन मैसेजेस से। तो वो कह रहे हैं कि मैं अपनी दिल की बात बता तो दूँ आपको, लेकिन अब देर नहीं हो गई है, क्योंकि उन्हें ऐसा भी डर लग रहा है कि आप अब उन्हें रिजेक्ट ना कर दें। उन्हें लग रहा है कहीं देर तो नहीं हो गई है, क्योंकि वो बहुत समय तक चुप रहे हैं, तो उन्हें अब डर है कि अब आप मूव ऑन ना कर चुके हों। ओके, यहाँ पर देखिए मैसेज है, I dream a future about you, I dream about a future with you, I am sorry, I dream about a future with you. वो कह रहे हैं कि मैं आपके साथ फ्यूचर के सपने देखता हूँ। और मैंने यहाँ पर बोला भी था कि वो डे ड्रीमिंग कर रहे हैं, आपके बारे में बहुत इमेजिन कर रहे हैं कि आप होते, उनके साथ आप ये करते वो करते। तो यहाँ पर वो ड्रीम कर रहे हैं आपके साथ फ्यूचर। उन्हें लगता है कि आपसे ही उनकी शादी होगी, आप ही उनके you know आप ही उनके जस्टिस हैं, डिवाइन आप उनकी विश फुलफिल करेंगे, आपके पर्सन आपको डिज़र्व करते हैं। ये सब वो इमेजिन करते हैं। ओके, मैंने कहा भी था यहाँ डे ड्रीमिंग कर रहे हैं और ये क्लैरिफाई भी हो गया। अगला जो मैसेज आया है व्यूअर्स, ये आया है, I am grateful for the spiritual lesson. तो व्यूअर्स, यहाँ पर आपके पर्सन को लगता है कि यहाँ पर उन्हें एक स्पिरिचुअल लेसन मिला है उनकी लाइफ में, उन्होंने जो भी स्ट्रगल किए हैं उसके बाद जिस तरह से आप उन्हें मिले हैं, ये उनके लिए एक स्पिरिचुअल लेसन है, एक स्पिरिचुअल लर्निंग है कि एक ऐसा कनेक्शन जो बहुत ही स्पिरिचुअल है, ओके, जो बहुत ही डिवाइन है। Sometimes I stay awake thinking about you. तो आपके पर्सन आपसे कह रहे हैं कि कभी कभी मैं सो ही नहीं पाता हूँ या मुझे नींद ही नहीं आती है, मैं सिर्फ आपके बारे में सोचता रह जाता हूँ। तो यहाँ डे ड्रीमिंग की बात भी है, तो वो बिना सोए आपके बारे में सोच रहे हैं और कभी कभी आपके बारे में इतना इमेजिन कर रहे हैं, इतना सोच रहे हैं कि वो कुछ और सोच ही नहीं पा रहे, वो सो भी नहीं पा रहे हैं।
तो व्यूअर्स उनके लिए ये जो कनेक्शन है, ये बहुत ही स्पिरिचुअल कनेक्शन है। वो आपके साथ सच में फ्यूचर चाहते हैं, ठीक है? लेकिन वो अपने दिल की बात भी आपसे कहना चाहते हैं, लेकिन उन्हें कहीं ना कहीं अब डर लगता है कि कहीं बहुत देर तो नहीं हो गई है, ओके? तो उन्हें तो अब नींद भी नहीं आती है, आप वो सिर्फ यही सोचते रहते हैं कि आपको कैसे एक्सप्रेस करें, क्या करें, क्योंकि ये भी डर लगता है उन्हें कि आपने कहीं मूव ऑन ना कर लिया हो, ओके? व्यूअर्स हो सकता है कि आपके पर्सन को ब्लैक पहनना पसंद हो या ब्लैक में अच्छे दिखते हों। थोड़ा एटीट्यूड होगा उनमें, क्योंकि एम्परर का कार्ड है तो काफ़ी एटीट्यूड शो करते होंगे, लेकिन काफ़ी स्पिरिचुअल हैं वो। अब स्पिरिचुअल का मतलब यही नहीं कि वो मेडिटेट करते हैं, सारी चीज़ें प्रैक्टिसेस करते हैं, फॉलो करते हैं। हो सकता है उन्हें पता भी ना हो, लेकिन वो स्पिरिचुअल पर्सन हैं, ओके? क्योंकि उनकी जो वाइब्रेशंस हैं, उनकी जो एनर्जी है वो आप तक बहुत आसानी से पहुंचती है। तो जो भी थोड़ा बहुत स्पिरिचुअली अवेकन पर्सन होता है वही ऐसा कर सकता है, ओके? तो व्यूअर्स ये थी आपकी रीडिंग कि आपको कैसा लगा ये रीडिंग, आप मुझे बताइए। आपके पर्सन जब आपका नाम सुनते हैं तो ये कुछ बातें वो सोचते हैं जो मैंने आपको बताई हैं। अगर ये आपसे रेजोनेट हुई हैं तो मुझे comment करके बताइए कितने परसेंट रेजोनेट हुई हैं, आप मुझे यह भी comment करके बता सकते हैं। आपके जो जो एक्सपीरियंसेस हैं आपके पार्टनर के साथ वो आप मुझसे share कर सकते हैं comment बॉक्स में। आपके पास अगर रीडिंग्स के लिए कोई सजेशंस हैं तो आप मुझे सजेशंस भी दे सकते हैं। और अगर आप मुझे कोई फीडबैक देना चाहते हैं या रीडिंग के लिए कोई फीडबैक देना चाहते हैं तो आप वह भी दे सकते हैं। Okay viewers, everything is welcome and appreciated. मैं सारे पढ़ने की कोशिश करूँगी जो भी आप कमेंट्स करते हैं। और व्यूअर्स आपसे आखिरी में एक रिक्वेस्ट करूँगी, आप वीडियो को like करना ना भूलें, ओके? subscribe करना ना भूलें मेरे channel को, बेल आइकन को प्रेस करें, क्योंकि ऐसे ही मैं डिफरेंट टॉपिक्स पर रीडिंग लेकर आती रहूँ और आप उन्हें मिस ना कर सकें। ओके व्यूअर्स, तो चलिए अभी तक के लिए तो रीडिंग यहीं रखते हैं, मिलते हैं अगली रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय।